ऐसा है कि जो कोई काली भेड़ अकालियों कांग्रेसियों ने के समय में पुलिस में पैदा हुई है, अगर कोई ऐसी कार्रवाई होती है तो उनके ऊपर सख्त सख्त कार्रवाई जो है वो कल भी की गई है और आ, आगे से भी ऐसी कोई बात आएगी सामने तो उसके ऊपर की जाएगी। कल कल से वही ऑफिसर जिसने जिसका नाम इसमें आया था उसको डिसमिस भी कर दिया गया है, उसके ऊपर पर्चा भी दर्ज हो गया है और वो अरेस्ट भी हो गया है।